आये बच्चो देखिए टू पॉइंट पेज नमबर बताना फटा फट जाएंग्जाम्पल चल रहे थे मैंने कितने एक्जाम्पल करवा जिये थे सब्सक्रार फटस चल राइना सब्सक्रांब कर देख सकू कर आधि लुए क norm फिर प्रॉब्लम वेक्ची exercise 2.2 doubt नहीं छोड़ेंगे एक के question doubt लूँगा सभी का doubt के भी ना आगे चलेंगे नहीं fourth में देखे simplify 81 by 16 की power minus 3 by 4 into 25 by 9 की whole power minus 3 by 2 divide 5 by 2 की whole power minus 3 ये है भई next fifth की अगर बात करें 5 minus 3 into root 2 की minus 3 छी छीक है भई next third है third है 1 by 4 की minus 5 और third root है 4 की power minus 5 third root है और बी इतनी करते हैं फिर आगे बात करेंगे सबसे पहले इसको देखिएगा ये कैसे हैं इसको simplify करते हैं 81 3 की power 4 16 2 की power 4 whole power minus 3 by 4 into me bracket 5 की power 2 9 को 3 की power 2 whole power minus 3 by 2 अभी ये divide देखिए power minus 3 है minus 3 को अगर plus 3 power बनाना है तो पलट दीजिए reciprocal कर दीजिए 2 by 5 हो जाएगा power minus 3 की बजाए plus 3 हो जाएगे ठीक है अब दियान से देखिए 3 by 2 की whole power 4 कर दिया into me power में minus 3 by 4 बो क्या हो गया उदर वाला कटा रहा है क्या वेट करो फिर अब बताओ कोई फरक पढ़ ठीक है ठीक है यहां तक अब देखिए into me 5 by 3 की whole power 2 into me minus 3 by 2 divide 2 की power 3 8 5 की power 3 125 ठीक है positive power थी open कर दे ठीक है अब देखिए 4 से 4 cancel 3 by 2 की whole power minus 3 2 से 2 cancel 5 by 3 की whole power minus 3 divide by 8 by 125 minus power है reciprocal कर दीजिए 2 by 3 की whole power 3 हो जाएगा ठीक minus का 3 है power reciprocal कर दीजिए 3 by 5 की power 3 हो जाएगा divide है बच्चपन में याद कीजिए divide का sign multiply में convert हो जाता था और ये वाला reciprocal हो जाता था बच्चपन में हम करते थे थे ना a divides b it means a into में करके 1 by b छोटी क्लासिस में किया नहीं किया कि a divide b होता है तो it means a into में 1 by b ठीक है तो ये this divide था तो divide को multiply में कर दिया और ये reciprocal हो गया उल्टा हो गया अब देखिएगा आगे 2 की पावर 3 8 और 3 की पावर 3 27 bracket 3 की पावर 3 27 5 की पावर 3 125 into में क्या है divide by 8 125 से 125 cancel bracket में 8 by 27 into bracket के अंदर कितना है 27 by 8 8 से 8 cancel 27 से 27 cancel 1 आपका required answer clear है 2 by 5 को cube में रखके हाँ और अच्छा इसको अंदर ले गया multiply में और इसको भी अंदर ले जाते multiply में ये कह रहे हो मतलब हाँ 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 मतलब इसको इधर कर देते इसको इधर कर दो ये कह रहे हो bracket के अंदर ले जाते हाँ कर सकते हैं लेकिन पहले bracket के अंदर का system solve कर लो तो वो इसी रहता है धीरे बार बार वाला भार पड़ा रहने दो पहले अंदर का ठीक है अंदर का प्रोपर्ली सोल्व करते जाओ फिर बाहर वाले से उसका करवा दो वो जादे बैटर रहते है चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट देखिया अब इनको सोलू करना है भई रूट 4 की पावर माइनस 3 बाई 4 है क्या लिख सकते हुए से 4 की पावर रूट का मजब होता है 1 बाई 2 whole power minus 3 by 4 power से power multiply होगी 4 की power 1 by 2 into में minus 3 by 4 यानि की 4 की power कितना हो गया 4 को भी लिख दो 4 को भी लिख दो 2 की power 2 4 को लिख दिया 2 की power 2 into में कौन है 1 by 2 into में minus 3 by 4 2 से 2 cancel 2 की power minus 3 by 4 minus है तो निचे जाके 1 by में 2 की power plus 3 by 4 यहीं छोड़ दो ठीक है ना clear है 4 की power 1 by 2 था 4 को फिर आगे जाके मैंने लिख दो 2 की power 2 और यह 1 by 2 से cancel minus 3 by 4 बचा निचे ले जागे plus 3 by 4 हो गया next इसे देखिएगा इनको रूट 5 की power minus 3 रूट 2 की power minus 3 दोनों को निचे ले जाओ 1 by रूट 5 ठीक है की power 3 हो गया और 1 by रूट 2 की power 3 हो गया क्लियर है यहां तक तो कोई doubt नी ठीक है इकठी power कर सकते हैं यह बात ध्यान रखना इकठी power 1 by रूट 5 इन्टू रूट 2 whole power 3 इकठी लिख दी 3 ठीक है रूट में multiply हो जाएंगे हटेगा नहीं क्योंकि same नहीं है रूट 5 रूट 2 5 तूजा 10 1 by रूट 10 की power कितना हो गया 3 हो गया 5 तूजा 10 रूट के अंदर नहीं same होता है तो अटता ने बिटा यह देखो अगर रूट 5 इंटू रूट 5 होता ना तो अटता क्यों? क्योंकि 5 की power 1 by 2 इंटू 5 की power 1 by 2 यह रूल होता है देखते जाइए ठीक बेश सेम power add 1 by 2 प्लस 1 by 2 5 की power 1 और तो यह अंसर 5 आ जाता बट अब क्या है रूट 5 इंटू रूट 2 है रूट 5 का मतलब है 5 की power 1 by 2 और रूट 2 का मतलब है 2 की power 1 by 2 अब बेश सेम तो है नहीं जो की power add हो बेश तो सेम नहीं है ना तो अब इनकी power इकठी लिख सकते हैं यह रूल तो होता है मेरे पास 5 इंटू 2 कर दो और इकठी power लिख दो इनकी ठीक है जैसे यह होता है ना A की power M इंटू B की power M तो हम A, B इकठे multiply करके उनकी power M कर सकते हैं यह रूल है अब जैसे power सेम थी तो दोनों को अंदर multiply करके कर दिया अगर base सेम होता तो उस टाइम वो root अड़ जाता खाली 5 आता है समझगे मिटा बताईए अब यहां देखो 10 की power 3 है वैसे तो देखा जाए तो इसको यहीं छोड़ सकते हो 10 की power 1 by 2 और उपर 3 है तो multiply कर दो 1 by 10 की power 3 by 2 ठीक है multiply हो जाएगी ना power 1 by 2 3 by 2 लेकिन इन्होंने answer थोड़ा सा और simplify करके दे रखा मैं कर देता हूँ simplify जो book में answer छोड़ रखा है उसके बराबर ले आता हूँ मैं वैसे जरूरी नहीं आप यहां भी छोड़ सकते हो लेकिन अगर क्या क्या कह रहे है आवाज नहीं आ रही है आपकी अच्छा अभी ओके ओके चिंतन शर्मा ठीक अभी देखिए अब इसको कैसे कर सकते हो इसको करना चाहो तो यूंग लिख सकते हो बै वन बाई टू बाद में कर दो टैन की थ्री लिख लो और वन बाई टू या अगर बुक से अंसर मैच करना है आपको तो इस स्टेप से करना स्टार्ट कर दो यह स्टेप दो जाओ इसी स्टेप से इसी स्टेप से अलग करना स्टार्ट कर दो तीन बार है तीन बार मल्टिप्लाई करवा दो रूट टैन रूट टैन रूट टैन ठीक अब यहाँ पर सेम सेम है तो क्या हो जाएगा टैन आ जाएगा वन बाई टैन आ गया और इंटू में कौन है रूट टैन है सेम सेम तो मल्टिप्लाई होके 10 आ जाएगा लेकिन एक रूट टैन आ गया अब बुक वारों ने मैच करने के लिए यह और कर सकते हो कि रूट टैन से मल्टिप्लाई रूट टैन से डिवाइड ताकि निचे से पावर खतम हो जाए ठीक तो रूट टैन रूट टैन फिर से यह दुनों की मल्टिप्लिकेशन क्या आ जाएगी 10 आ जाएगी और उपर जो रूट टैन है वो तो कितना हो गया 10 की पावर 1 बाइ 2 निचे यह 10 है और रूट टैन रूट टैन यह आपसे multiply हो के फिर से क्या दे देंगे 10 तो answer जो finally आपका वो कितना आ जाएगा 10 की power 1 by 2 divided by 100 which is required answer ठीक एक यहाँ पर यह देखिएगा 1 by 3rd root और 4 की power minus 5 एक एक step by step 4 की power minus 5 as it is 3rd root का मतलब 1 by 3 ठीक है power से power multiply यानि 1 by 4 की power minus का 5 by 3 power से power multiply minus का 5 by 3 हो जाएगा 4 की power अब क्या करो यह minus है तो उपर ले जाएगे तो प्लस 4 की power 5 by 3 है 4 की power इन्होंने क्या कर रखा है 4 अलग निकालना हो 5 को क्या लिख सकते हो पर इसकी power यह लिख सकते हो ना 5 को 3 plus 2 divide by 3 ठीक ऐसे जरुवत नहीं है इसकी यहीं छोड़ सकते हो अंसर यहीं छोड़ सकते हैं बिटा कोई जरुवत नहीं है इसकी 4 3 के निचे 3 अलग से यानि 1 by 2 by 3 यह लिख सकते हो 4 की power 1 plus 2 by 3 इसको add करेंगे तो 5 by 3 आएगा 3 LCM ले लो 3 1 और 2 अब power addition में इसको multiply में लिख सकते हो 4 की power 1 अलग और 4 की power 2 by 3 अलग यह लिख सकते हो 4 की power 1 अलग और 2 by 3 अंसर मैच करना है तो RD से वरना यह भी ठीक है यह भी ठीक है बोलो कहां पे यह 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 वाला तो यह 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 एगी चीज़े ना बेस से में power add हो जाएंगी बेस से अब तो फिर बेस multiply में है ना बेस multiply होना चीए तब power add होते है ना कभी नहीं बोला कभी नहीं बोला ना बेस multiply में होंगे तब power add होती है तो power add थी तो बेस multiply में करवा दिया अलग अलग power करके ठीक है हाँ तो नेक्स देखिए इसके फटाफट इसको यहां तक लाने ही जुरूत नहीं है यहां भी छोड़ सकते हो फटाफट कीजिए कोई बच्चा खाली नहीं बैठेगा हर एक बच्चे के पहन चल ले चलाएं और फटाफट मुझसे आगे करें अगर हो गया तो वेट नहीं करना आप लोगोंने कि हां सर आएंगे तब करेंगे हम आगे करते रहिए नेक्स्ट फोर्थ ट्वंटी फाइव का माइनस वन बाइ थ्री और सिक्स्टीन का थाड़ रूट फिफ्थ एर्थ का थर्ड रूट पावर माइनस वन बाइ टू ठीक और फोर्थ जो है रूट फोर की माइनस सेवन रूट तू की माइनस फाइव इसको लिख सकते हैं फाइव की पावर टू होल पावर माइनस वन बाइ थ्री इन्टू सिक्स्टीन की पावर थर्ड रूट यानी वन बाइ थ्री ठीक पावर से पावर मल्टिप्लाई फाइव की पावर माइनस टू बाइ थ्री इन्टू सिक्स्टीन को लिख सकते हो फाइव की पावर टू इन्टू बाइ थ्री ठीक फाइव की पावर नेगिटिव है तो नीचे जाके फाइव की पावर हो जाएगी पॉजिटिव टू बाइ थ्री ठीक और फावर की पावर से पावर मल्टिप्लाई होगी फावर की पावर हो जाएगी टू बाइ थ्री फावर की पावर भी टू बाइ थ्री फाइव की पावर भी टू बाइ थ्री इकठा लिख सकते हैं इन्हे 4 by 5 कर दीजिए whole power 2 by 3 यहाँ छोड़ सकते हैं इनको इन्होंने इसका भी जुगाड कर रखा है 2 by 5 जितना निकल सके उतना अलग निकाल रखा है ठीक है मतलब इन्होंने पता है क्या कर रखा है जितना पावर से अलग निकल सके न उनको निकाल दीजिए ठीक है इनका main purpose यह है नहीं इन्होंने बॉल भी रखा है free from radical जितना इसे free हो सके उतना free कर दीजिए मैंने statement minus 1 by 3 ठीक है देखो करने के लिए क्या करेंगे इसमें और थोड़ा बहुत two की power ध्यान से देखिए वैसे तो यह आ गया लेकिन power जितनी setting करके निकाली जा सके उतनी बार निकालने हो तो कैसे निकलेंगे square अंदर ले जाएए 4 का square है निचे 5 का square है उपर power 1 by 3 है कोशिश करते है 1 by 3 से कैसे पीछा छुड़ाया जाए अब उस पे वर्क करेंगे 5 की power 2 है एक 5 multiply और divide कर दीजिए कोई फरक नहीं पड़ेगा लेकिन 5 की 3 होगी तो यह third root cancel हो जाएगा ठीक है 4 की 2 है इसे भी 1,4 multiply और 1,4 divide कर दिया वैसे कोई फरक नहीं पड़ेगा लेकिन cube root से बाहर आ सकता है यहां से ठीक 4 की जगे भी अगर मैं 2 को लेके चलूँ 4 करने की फिर भी जड़त नहीं है देखो 4 नहीं करता हूँ मैं 4 को आप लिख सकते हो 2 की 2 देखो यहीं 4 को लिख दो 2 की 2 और यहां पे एक 2 है तो 2 की 4 हो जाएगा 4 को लिख दिया 2 की 2 और एक स्केर उपर ओर था तो 2 की 4 हो गया पावर से पावर मल्टिपलाई 2 की 4 को 2 की 3 लिख दिया इंटू 2 अलग लिख दिया देखो 4 को लिखा 2 की 2 और एक स्केर उपर था तो power power multiply मतलब येसीन हो गया टू की 2 into 2 by 3 ये power फिर multiply में गई तो 2 into 2 और ये 1 by 3 रहा तो टू की power 4 हो गयी टू की power 4 हो गयी 3 अलग कर दिया 1 अलग कर दिया अब द्यान से देखना, इसका reason क्या है ये इसलिए किया क्योंकि 2 की 3 और 5 की 2 इंटू 5 की 1 ये 2 की 3 और 5 की 3 अलग से बनेगे और ये 5 तूजा 10 अलग से बनेगे टोटल की पावर 1 बाई 3 टोटल की पावर 1 बाई 3 2 बाई 5 की पावर 3 है और इसकी होल पावर 1 बाई 3 है तो अलग कर दीजिए और 10 की पावर 1 बाई 3 अलग कर दीजिए फाइदा 3 से 3 कैंसिल 2 बाई 5 इंटू 10 की पावर 1 बाई 3 यू छोड़ा मिलेगा अनसरी नोई मतलब जितना पावर से बाहर निकाला जा सके उसको पावर से बाहर निकाल दीजिए इसलिए छोड़ा हुआ है जितना पावर से बाहर निकाला जा सके उतना पावर से बाहर निकाल दीजिए हमारे इस अंसर में पावर से बार नहीं निकला हुआ था ठीक है समझ रहे हैं किसी तरह की कोई दिक्कत किसी भी बच्चे को चले आगे अब देखिएगा नेक्स्ट देखिए अब इसमें भी अगर मैं सिरफ यह परपस लेके चलूँगा किनों ने बोला था किसे फ्री फ्रॉम रेडिकल यानि पावर वगेरा से फ्री करो जीतना आप कर सकते हो तो इसमें देखना एट का थार्ड रूट है यानि एट की पावर है वन बाई थ्री होल पावर हाँ किसको लिखेंगे तो एक मिनिट बाद लिखेंगे ना रुको तो लिखेंगे वो चीज एट को लिख दो तू की थ्री और पावर वन बाई थ्री है इसकी बेटाए स्टेप बेट करेंगे ना कोई काम आथो सीधा वो दिखाएंगे ना कैसे आता है वो यू आएगा अब थ्री से थ्री कैंसी लोगा फिर टू लिखेंगे समझ रहे हैं होता है वो पता है लेकिन लिखने का तरीका पावर में ऐसे करेंगे इसको सोल अब मेरी क्या बचगी टू की पावर माइनस वन बाई टू ठिक अब नीचे जाएगा तो पलस हो जाएगी टू की पावर वन बाई टू या एक अठा लिख दो इसको पूरे में अब एक काम करो टू को इससे फ्री करने के लिए काम किया मैंने टू से मल्टिप्लाई और एक टू से डिवाइड फरक क्या पड़ेगा उससे उससे ही हो जाएगा उपर वाले टू की तो वन बाई टू है नीचे वाले ही टू की पावर वन वन टू की पावर टू और इंटू वन बाई टू यह वन बाई टू तो रहेगी तो इंटू में यह वन बाई टू यह कैंसिल तो वन बाई टू तो अलग आ जाएगा और उधर तू की पावर वन बाई टू रह जाएगी शायद यूँ छोट रखा होगा तो और कोई पंगा कर रखा है अच्छा इन्होंने इसी स्टेप में खतम कर दिया मल्टिप्लाइब करवाने क्या जरूत है यह भी गम चक्कर है कुछ नहीं है यह वह समझाता हूं दूबार यह ऐसे करना चाते थे इन्होंने स्टेप खाके छोड़ दिया वह करना युँँ चाते थे इन्होंने स्टेप कम कर रखा अर्डिवालों ने ठीक है यादक समझाया पहले बताओं छोड़ तो सकते हैं उसमें कोडिकत नहीं लेकिन कोशिश करो कि आगे करो इसको नीचे ले आए वन भाई टू को नीचे ले गया तो पावर पोस्टिव होगी ये टू मल्टिप्लाइ डिवाइड बाद में किये मैंने ये बात समझाई ये जो टू था इसको नीचे ले गया तो पावर वन भाई टू पोस्टिव होगी फिर टू से मल्टिप्लाइ टू से डिवाइड किया ताकि एक टू बाहर निकल जाए रूट से तो देखो उपर तो टू की पार वन भाई टू है ये वन भाई टू होल की है न पूरे की तो टू की वन भाई टू तो उधर चली गई नीचे टू की पार वन प्लस वन कितना हो गया ये बताओ वन प्लस वन टू और ये वन भाई टू नीचे भी लगेगा क्योंकि होल की है ठीक है तो इस ट 2 से यह 2 कैंसिल 2 की पार 1 by 2 नीचे क्या बच गया 2 which is required answer ठीक है next next देखो भई रूट 4 की माइनस 7 रूट 2 की माइनस 5 यह है बई अब इसे solve करते हैं 4 को लिख दो 2 की 2 रूट का मतलब 4 को लिखा मैंने 2 की 2 और रूट का मतलब पावर 1 by 2 होल में क्या है माइनस 7 मैंने अभी 4 को लिखा है 2 की 2 रूट 1 by 2 है होल में माइनस 7 है इन्टू यहाँ 2 की पावर है 1 by 2 होल में माइनस का 5 रूट क्लियर है बही को दिखा दिया है तक तू से 2 कैंसल तू की पावर माइनस 7 और यह 2 की पावर माइनस का 5 by 2 मल्टिप्लाई हो जाएगा नीचे ले आओ पोस्टिव हो जाएगा 1 by 2 की पावर 7 1 by 2 की पावर 5 by 2 दोनों को एड कर दे तो बेज सेम पावर एड नीचे नीचे 2 की पावर 7 plus 5 by 2 7 तू जा 14 प्लस 5 19 by 2 हाँ बोलो नीचे तो मल्टिप्लाई में है ना नीचे आपस में तो मल्टिप्लाई में है 1 by है लेकिन हाँ तो इनके बीच में तो मल्टिप्लाई का साइन है ना यह देखो इन दोनों के बीच में दोनों डिवाइड में चले के तो दोनों मल्टिप्लाई में होगे ना दोनों नीचे चले गए अब यह है 2 की पावर 19 by 2 सर्वापया आपने स्यान को प्रुजिम में ट्रेक होगिया LCM LCM लिया ना 7 पावर में क्या है 7 plus 5 by 2 2 को LCM लोगे 2 बंचा 7 तूचा 14 plus 5 तो यह आगया 19 by 2 which is required answer ठीक है मतलब इस चीज़ का इस चीज़ का 19 by 2 अब क्या है अब सुनो भई अब तूखी पावर 19 by 2 है ठीक यहां से क्या कर सकते हो देखिए जान से देखिए पावर है 19 by 2 डिवाइड में है 2 ठीक एक 2 से मल्टिप्लाई कर लो रेक 2 से डिवाइड और मल्टिप्लाई कर लिया यहां तक कोई दिकत यह 2 बाहर निकलेगा 19 पावर के साथ उपर वाले 2 की पावर तो कितनी होगी 19 by 2 निक्चे वाले 2 की पावर 2 इंटू 19 by 2 ठीक तो यह कितना आजागा 2 से 2 कैंसिल उपर तो कितना बचेगा 2 की पावर 19 by 2 निक्चे 2 की पावर 19 इसकी शकल क्या है इसने 2 की 10 और 2 की half यह छोट रखा है बेश से मैं कर दो माइनस करोगे तो क्या आजाए बेश से मैं 19 by 2 से करोगे निक्चे 19 by 2 आजाएगा वो तो मेरा यही आगया वो तो यही चीज आगी फिर यही चीज आजाएगी 19 by 2 अगर करोगे तो इसने छोट तो इसने भी radical में रखाया यही चोट दो चैफिर आप यही चोट दो प्रॉपर तो इन्होंने फरी किया है नहीं आप यहां भी चोट सकते हो यह रहा विचिज रिक्वाइड अंसर यह रहा यहां छोट दीजी अंसर कोई दिक्कत नहीं है समझ रहे हैं आप किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं आप यहां छोट दीजी है हो जाएगा ठीके चलिए बच्चों next अब चलते हैं आगे क्योंकि इन्होंने कौन सा 2 थोड़ा बार थोड़ी ना निकाल रखाया प्रॉपर फ्रेक्शन पाउर से 10 में ला रखा एक वो इन्होंने एक ही काम कर रखा इससे आगे अगर आप यह सोचो कि इन्होंने किया क्या है सर आप हमें अंसर मैच करना हो तो इससे आगे एक स्टेप कर रखा उन्होंने बताओं क्या अगर बाई चांस आपको अगर यह देखना हो कि आडी सेंसरी मैच करना है सर कैसे करे 19 बाई 2 है 2 की पावर 1 बाई 2 से मल्टीप्लाई और 2 की पावर 1 बाई 2 से डिवाइड पर इससे मल्टीप्लाई डिवाइड करवा दिया ठीक उससे हुआ क्या उपर तो 2 की पावर 1 बाई 2 निचे 2 की पावर बेस सेम पावर एड 19 बाई 2 1 बाई 2 हो जागा 20 बाई 2 ठीक है तो यह कितना आगा 2 की पावर 1 बाई 2 और यह 2 की पावर 10 यह आडी से मैच हो गया 2 की पावर 1 बाई 2 से मल्टिप्लाई डिवाइड कर दिया सिरफ बेस सेम पावर एड पावर 19 बाई 2 और पावर 1 बाई 2 एड करोगे तो 2 LCM 19 प्लस 1 20 बाई 2 वो 10 आ जाएगा 2 की पावर 10 यह करना चाहो तो ठेक है ना next next देखिएगा example 6 के 6 पाट है कैसे होंगी simplify first under root x minus 2 और y cubed second x minus 2 बाई 3 y की minus 1 बाई 2 का whole square third under root x minus 3 whole 5 देखिएगा इनको पहले तीन देख लिजिए इसके कैसे simplify होंगी simple funde से simple funde से solve करेंगे आराम से x square है देखिए सबसे पहले उपर y cube है x की minus 2 है नीचे जाके x की plus 2 under root as it is कोई रिकत under root का मतलब क्या होता है power 1 by 2 ठीक है उपर y की power 3 by 2 हो जाएगा नीचे x की power 2 into 1 by 2 2 से 2 cancel y की 3 by 2 और x free हो गया yes or no ठीक है ना next इसमें देखिए जरा दोनों के साथ 2 करना चाओ अलग से multiply करवा सकते हो x की power minus 2 by 3 into 2 into y की power minus 1 by 2 into 2 2 था इस पे अलग गया और इस पे अलग गया दोनों पे अलग अलग ये 2 से 2 cancel तो आगया हमारे पास x की power minus का 4 by 3 और y की power minus 1 minus है अप उन में चली जाएगी तो power क्या हो जाएगी plus तो 1 by x की power 4 by 3 positive और y की भी 1 हो जाएगी positive that's it यहीं छोड़ सकते हम clear next द्यान से देखिएगा समझिएगा x की power minus 3 under root का मतलब x की power minus 3 as it is under root का मतलब power 1 by 2 whole power 5 as it is ठीक पहले अंदर वाली दो नो multiply होंगी तो x की power multiply करों minus का 3 by 2 whole power 5 इनकी multiplication minus 3 by 2 whole power 5 अब अब इनकी multiplication अब इनकी multiplication power से power की minus का 5 3 जा 15 by 2 x की power minus का 15 by 2 नीचे ले आईए positive में हो जाईए 1 by x की पावर 15 by 2 क्लियर है कोई doubt यहां तक next तीन पार्ट हो रहे हैं इसके देखिएगा 6th 4th sorry 4th है root x की power minus 2 by 3 y की 4 divide under root x y की power minus 1 by 2 ठीक है भई 4th में यह y की power में है ना सिरफ minus 1 by 2 यह x y की whole power में है नहीं शिरफ y की power में minus 1 by 2 है कर इसके बाद देंगे 4th root 3rd root x square देखिएगा देखिएगा जरद्यान से ठीक देखिए भई सबसे पहले इसका system सुदा रेंगे उपर एक्स की power 1 by 2 इंटू में कोन है माइनस का 2 by 3 इंटू y की power 4 इंटू अंडर रूट यह नि 1 by 2 और डिवाइड में डिवाइड का साइन है ना डिवाइड में कोन है x y की माइनस 1 by 2 और होल में 1 by 2 देखिए रूट को 1 by 2 पावर मल्टिप्लाई इसको 1 by 2 पावर मल्टिप्लाई डिवाइड में यानि नीचे x y की माइनस 1 by 2 और होल 1 by 2 2 से 2 कैंसिल 2 तू जाफूर तो उपर x की बच गई माइनस 1 by 3 और y की कितनी आगी y स्क्वेर नीचे इस x की अलग कर दो 1 by 2 और y की माइनस 1 by 2 इंटू 1 by 2 ठीक है द्यान से देखिए अब x की तो नीचे आजाएगी 1 by 2 तो है ही और एक x की नीचे आके 1 by 3 पोजिटिव हो जाएगी उपर y स्क्वेर पोजिटिव है नीचे कितनी है y की माइनस का 1 by 2 इंटू 1 by 2 माइनस का 1 by 4 माइनस 1 by 2 इंटू 1 by 2 तो माइनस 1 by 4 उपर जाके y की कितनी हो जाएगी प्लस 1 by 4 ठीक है अब उपर बेस सेम पावर एड 2 plus 1 by 4 नीचे भी बेस सेम पावर एड 1 by 2 plus 1 by 3 उपर वाले का LCM लोग पावर में 4 LCM आएगा 4 तू जा 8 प्लस 1 नीचे वाले का 6 LCM आएगा 2 तू तू जा 6 3 तू जा 6 ठीक है उपर वाई की पावर हो जाएगी 9 by 4 नीचे एक्स की पावर हो जाएगी 5 by 6 विच इस रिक्वाइड अंसर ये अंसर होना चाहिए यही है ठीक है समझ आया clear बच्चों next ये देखिएगा भाई x y square cube root है cube root का मतलब power 1 by 3 है divide में divide में कोन है? x square y ठीक है उपर पावर अलग अलग कर दिजिए x की पावर 1 by 3 into y की पावर 2 into 1 by 3 यानि 2 by 3 ये multiply हो जाएगी पावर नीचे x square y की 1 नीचे बड़ी है ना दोनों? तो base से मैं उपर नीचे हो तो पावर सब्ट्रेक्ट हो जाती है subtract होंगी तो 1 by नीचे ले जाएगे 2 में से तो 1 by 3 और y के पावर 1 में से 2 by 3 property होती है ना a by b है तो नीचे जाएगे तो 2 में से ये subtract उपर आता तो 1 by 3 में से subtract property है ये a की पावर m plus a की पावर n base सेम है तो पावर सब्ट्रेक्ट अगर नीचे सब्ट्रेक्ट करनी है तो n माइनस m हो जाएगा ये उपर करनी हो तो m माइनस n हो जाता ये अब यहां से LCM लेके करेंगे तो X की पावर 3 to 6 minus 1 5 by 3 और Y की करेंगे 3 बंचा 3 3 minus 2 1 by 3 which is required answer 1 by X की पावर 5 by 3 और Y की पावर 1 by 3 clear है last last देखिएगा ये देखिए सबसे पहले बारी बारी से open करेंगे X square अंदर X square ठीक है third root है third root रख लीजिए उसके बाद कोन है fourth root है fourth root की पावर कितनी हो जाएगी 1 by 4 फिर third खोलेंगे X square third root की पावर कितनी 1 by 3 और whole कितनी जारी है 1 by 4 multiply कर देंगे पहले बाहर वालों को कर दीजे दोनों को X square as it is 1 by 3 into 1 by 4 1 by 12 now X square into 1 by 12 अब इन की कर दीजे multiply 2 से कट करेंगे तो 2 बन जा 2 6 जा 12 X की पावर 1 by 6 which is required which is required clear है यहां तक situation किसी बच्चे कोई doubt हो जाएगा तो देखिए बेटा आप लोगों का example 6 हो चुका है तो आप लोगों ने जो homework में करने है homework दिया था 2.2 का भी कुछ 2.2 का तो कुछ भी नहीं दिया तो note कर लिए हाँ तो आप देख लिजिए question 1, question 2, question 3 पहले 3 question के सभी parts यह हो जाएगे question 4 अभी रहने देना 1, 2 और 3 के सभी parts यह कर लिजिए ठीक है बाकी हम कल करेंगे कल कौन से वाला homework question 1, 2 और 3 के सभी parts question 1 के सभी parts 2 के सभी parts और 3 के सभी parts 2.2 exercise में से ठीक है कल देखते हैं मैटा आपने doubt ready रखना ठीक है तो हो सकता है मैं doubt भी ले लूँगा हो सकता है थोड़े बहुत आगे भी करवा दू क्योंकि जादा है 16 है और दीरे दीरे चल रहे है कल doubt भी ले सकता हूँ depend करता है आप दोनों चीज रेडी रखना ठीक है चलिए बेटा बाकी कल करते है आज के लिए इतना ही च्पया तो दुआ जाँ I झाल झाल